Hello dear student, I welcome you all on AEC Plus digital platform of advanced engineering classes. तो दोस्तों, यह सेशन उन सभी स्टूडेंट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो SSC JE का फॉर्म फिल करने जा रहे हैं। तो देखिए, छोटी छोटी मिस्टेक हो सकती है फॉर्म को अगर आप फिल करने जा रहे हैं तो वो ना हो, उसके लिए यहाँ पर हम लोग ये सेशन लेकर आए हैं। इस सेशन के अंदर मैं आपको लाइव फॉर्म कैसे फिल करते हैं पूरा लाइव यहाँ पर बताऊंगा, रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं, ताकि जो मिस्टेक होने के चांसेस हैं वो भी ना हो। तो चलिए हम देखते हैं। यहाँ पर देखिए, अगर आपको फॉर्म फिल करना है तो इसके लिए आपको सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट ssc.government.in पर आपको विजिट करना होगा। यहाँ पर जैसे आप होम पेज पर विजिट करेंगे तो देखेंगे यहाँ पर कि ये अप्लाई का ऑप्शन यहाँ पर आ रहा है। जैसे आप अप्लाई पर क्लिक करेंगे तो देखिए अभी जो रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है वो है जूनियर इंजीनियर के। तो यहाँ पर एक ही लिंक आपको दिखाई देगी। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए इस तरह का पेज आपके सामने ओपन होगा। अब देखिए यहाँ पर ये लॉगिन का ऑप्शन दे रहा है। अब मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि लॉगिन वही स्टूडेंट कर सकते हैं जो पहले से रजिस्टर है, जिन्होंने पहले से रजिस्ट्रेशन कर रखा है, और उस रजिस्ट्रेशन को हम बोलते हैं OTR। But अब बात करें कि अगर जिन्होंने OTR नहीं किया है, रजिस्ट्रेशन नहीं किया वन टाइम, तो उनके लिए भी ऑप्शन है यहाँ पर रजिस्टर now. अभी भी वो रजिस्टर कर सकते हैं, don't worry. तो देखिए, आप लोगों को पहले मैं बता देता हूं कि अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर है तो आप यहां पर रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड को एंटर करके लॉगिन कर सकते हो और फॉर्म को फिल कर सकते हो। अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन नहीं है तो यहां पर जैसे ही आप रजिस्टर now पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से एक पेज ओपन होगा, वन टाइम रजिस्ट्रेशन। अब देखिए, इस वन टाइम रजिस्ट्रेशन में आपको आपकी personal detail, password creation, additional detail और डिक्लेरेशन, ये सारी चीजें आपके पास अगर हैं तो आप आसानी से वन टाइम रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो देखते हैं लाइव की वन टाइम रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं। यहां पर मैं कुछ एक स्टूडेंट का डमी डेटा मैं यहां पर लेकर आपके सामने बता रहा हूं कि किस तरह से हम रजिस्ट्रेशन करते हैं। तो देखिए, यहां पर रजिस्ट्रेशन करने के लिए यहां पर आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपकी पर्सनल डिटेल को फिल करने के लिए आपके पास ऑप्शन आएगा। तो यहां पर देखिए, सबसे पहला जो ऑप्शन है, do you have a Aadhaar card. तो देखिए, मैं मानकर चलता हूं कि सभी स्टूडेंट के पास आधार कार्ड होगा, तो अगर है तो आप यस पर क्लिक करेंगे और अपना आधार नंबर यहां पर एंटर करेंगे। और अगर नहीं भी है तो don't worry, Aadhaar number अगर नहीं है तो नो पर आप यहां पर क्लिक करेंगे तो भी आपका काम हो जाएगा। और उसके लिए फिर आपको यहाँ पर टाइप्स ऑफ आइडेंटिफिकेशन कार्ड वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर अभी हमने एक स्टूडेंट का आधार नंबर लिया है, उसको हमने यहाँ पर एंटर किया है। तो अब देखिए, ये वाला जो सेकंड ऑप्शन है ये आपके लिए बंद हो जाएगा क्योंकि आपके पास ऑलरेडी आधार कार्ड था।
Types of ID and ID number to be provided if you don't want to give Aadhaar number. अगर आप आधार नंबर भी नहीं देना चाहते हो तो आईडी नंबर आपको यहाँ पर एंटर करना होगा और वो कौन सी आईडी है वो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होगा। नेक्स्ट यहाँ पर कैंडिडेट का नाम आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। आप ध्यान रखिए कि कैंडिडेट का नाम एंटर करते समय कि जो आपके 10th class की मार्कशीट में जो 10th के सर्टिफिकेट में नाम है वही नाम आपको यहाँ पर एंटर करना है। तो let suppose उस स्टूडेंट का नाम हमने रख दिया क्या, डेमो स्टूडेंट। उसके बाद में do you ever change name. देखिए चेंज नेम कब होता है, जनरली क्या होता है कि अगर शादी हो जाती है उसके बाद में नाम में कुछ चेंजेस आ जाते हैं कुछ कुछ लोगों के साथ। तो अगर नाम में अगर कुछ चेंजेस हैं तो भी don't worry, जो नया नाम है उसको आपको यहाँ पर एंटर करना और उसको वेरीफाई कर देना, अगर नहीं है तो don't worry. इसके बाद में आपको जेंडर सिलेक्ट करना है, उसको अगेन वेरीफाई करना है। उसके बाद में डेट ऑफ बर्थ, तो डेट ऑफ बर्थ आप डायरेक्टली यहाँ से कैलेंडर से सिलेक्ट कर सकते हो। सपोज यहाँ पर हमने जो डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करी है it will be, suppose हम मान लेते हैं 96 जनवरी, 1 जनवरी 96। ये आपने डेट ऑफ बर्थ को भी वेरीफाई किया। उसके बाद में father's name, mother's name. देखिए हर इंफॉर्मेशन को आपको रजिस्ट्रेशन के दौरान दो दो बार एंटर करना है, इसी को बोलते हैं वेरीफाई। ओके, ताकि वो वेरीफाई हो जाएगी। ऊपर जो आपने एंटर किया वही आपको एज it is नीचे एंटर करना है। मदर्स नेम भी आप वही एंटर करें जो आपकी 10th class की मार्कशीट में है। इसके बाद में आपका 10th class का एजुकेशन बोर्ड, आपको एजुकेशन बोर्ड आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। सपोज आपका एजुकेशन बोर्ड जो है सीबीएसई ले लेते हैं हम, Central Board of Secondary Education, CBSE board से आपका 10th class हुआ है, ठीक है। और उसका आपको यहाँ पर रोल नंबर एंटर करना होगा। अगेन उसको आपको वेरीफाई करना होगा यहाँ पर। Year of passing, suppose year of passing जो है 2010 हम ले लेते हैं। आपका 10th, अच्छा 10th का ईयर ऑफ पासिंग आपको लिखना है। यहाँ पर भी स्टूडेंट को कंफ्यूजन होता है कि ईयर ऑफ पासिंग किसका, तो 10th का ही आपको लिखना है, इंटर करना है। 2014 हमने लिया सब। अब highest level of education qualification, तो अभी यहाँ पर ये रजिस्ट्रेशन है, तो जो भी आपका, देखिए क्या होता है कि दूसरे जो भी एसएससी के फॉर्म निकलते हैं उनके लिए भी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस यही है, इसलिए सारे ऑप्शन यहाँ पर हैं। तो सपोज अगर आपका ग्रेजुएशन है तो आप ग्रेजुएशन पर क्लिक करेंगे और उसको अगेन वेरीफाई करेंगे। अब यहाँ पर आपको अपना mobile number, 10 digit mobile number आपको इंटर करना है, और आप ध्यान रखें कि मोबाइल नंबर वही इंटर करें जो एक्टिवेट है।
क्योंकि यहां पर आपको मोबाइल को वेरीफाई भी करना होगा। मोबाइल नंबर पर OTP आएगा और उसको आपको यहां पर वेरीफाई भी करना होगा। तो हमने ये मोबाइल नंबर लिया और यहाँ पर जो OTP हमारे पास रिसीव होगा उसको हम यहाँ पर इंटर करेंगे तो वो वेरीफाई हो जाएगा। मतलब देखिए मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आप वही इंटर करें जो एक्टिवेट है। आगे आने वाले 1-2 साल तक आपको लगता है कि हाँ ये एक्टिवेट रहेंगे तो उसी मोबाइल नंबर और मेल आईडी को आप यूज करें और यहाँ पर उनको आपको वेरीफाई भी करना होगा। तो जो हमारे पास OTP receive हुआ है उसको हमने यहाँ पर इंटर किया है। अब देखिए यहाँ पर इसको वैलिडेट किया। इसी तरह से आपको अपनी मेल आईडी को यहाँ पर इंटर करना है। मेल आईडी को भी आपको वैलिडेट करना होगा। चलिए हम मेल आईडी यहाँ पर चेंज कर लेते हैं। अगर आपने एक बार यूज कर लिया उस मेल आईडी को तो 20 मिनट तक उसके उस पर OTP नहीं आएगा। ऐसा नहीं कि अगर आपने यूज कर लिया तो दोबारा यूज नहीं कर सकते हो, उस पर OTP नहीं आएगा 20 मिनट तक। ये है यहाँ पर, ये बोलना चाह रहे हैं। तो हमारे पास OTP receive हो चुका है, उसको हम वैलिडेट करेंगे। देखिए ये सारी इंफॉर्मेशन आपकी फिलअप हो चुकी है, देख सकते हो आप। इसको एक बार खुद से वेरीफाई करें स्क्रॉल डाउन करके इसको, और यहाँ पर आप सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो ये जो इंफॉर्मेशन आपकी पर्सनल डिटेल वो सबमिट हो चुकी है सक्सेसफुली। जैसे ही आप ओके पर क्लिक करेंगे तो अब आपको यहाँ पर देखिए आपका एक रजिस्ट्रेशन नंबर आ गया। ये रजिस्ट्रेशन नंबर आप नोट करके रखें, ऑल्दो अगर नहीं भी नोट करेंगे तो लास्ट में भी आपके पास ये दोबारा से आएगा, आपके मेल आईडी पर भी ये आ जाएगा। तो रजिस्ट्रेशन नंबर आप नोट करके रखें। उसके बाद मैं यहाँ पर अगेन आपको देखिए यहाँ पर ध्यान रखें कि ये जो रजिस्ट्रेशन नंबर है ये आपके मेल आईडी पर आएगा और आपको अपना अगले स्टेप में आपका जो पासवर्ड है उसको चेंज करना होगा। तो यहाँ पर जैसे ही आप कंटिन्यू करेंगे तो जो रजिस्ट्रेशन नंबर आपको रिसीव हुआ है अभी जो आया था उसी रजिस्ट्रेशन नंबर को आप यहाँ पर एंटर करें और ये रजिस्ट्रेशन नंबर आपके मेल पर भी आया है और आपके मेल पर रजिस्ट्रेशन नंबर के साथ में एक पासवर्ड भी आया होगा, उस पासवर्ड को आपको यहाँ पर एंटर करना होगा।
तो हमारे पास रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड दोनों आ चुके हैं और यहाँ पर आप ये कैप्चा को एंटर करेंगे, साइन इन का ऑप्शन यहाँ पर आ रहा है। देखिए ये साइन इन का ऑप्शन आया। आपका ओल्ड पासवर्ड वापस से आपको एंटर करना है यहाँ पर। ओल्ड पासवर्ड का मतलब जो आपके मेल पर आया था। अब जो आप नया पासवर्ड बनाना चाहते हैं, नया पासवर्ड बनाने के लिए देखिए यहाँ पर उन्होंने कुछ नोट यहाँ पर लिख कर दिया है कि मिनिमम 8 कैरेक्टर होना चाहिए, इंक्लूड 1 और मोर अपर केस लेटर होना चाहिए, इसके अलावा लोअर केस लेटर भी होना चाहिए, नंबर भी होना चाहिए, स्पेशल कैरेक्टर भी इसके अंदर होना चाहिए। तो यहाँ पर हमने एक पासवर्ड क्रिएट कर लिया है, गिव 50% डिस्काउंट, 50% डिस्काउंट, ठीक है, बहुत अच्छा पासवर्ड क्रिएट किया है, बट इसको याद भी रखना है। पता चला कि ऐसा पासवर्ड आपने बना लिया कि जो आपको ही याद नहीं रहा। तो जो आप पासवर्ड यहाँ पर लिख रहे हैं उसको आप यहाँ पर देख भी सकते हो, एक बार वेरीफाई भी कर सकते हो दोनों सेम है या नहीं। यही अब आपका फाइनल पासवर्ड रहेगा, ये ध्यान रखें, ठीक है। सिक्योरिटी क्वेश्चन, यहाँ पर कोई भी क्वेश्चन आप सिलेक्ट कर सकते हो, ध्यान रखें। सिटी बॉर्न हम भोपाल लिख देते हैं, यूट्यूब पर आप बॉर्न हुए हो, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन जो है फेवरेट मूवी, बताइए आपकी फेवरेट मूवी कौन सी है। AEC plus आपकी फेवरेट मूवी, ये ध्यान रखिएगा। सेव नेक्स्ट, ये आपका पासवर्ड क्रिएट हो चुका है। तो देखिए अभी तक हमने यहाँ पर दो स्टेप को पूरा कर लिया, पर्सनल डिटेल और पासवर्ड क्रिएशन। अब यहाँ पर आपको अगेन लॉगिन का ऑप्शन आ रहा है, आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर एंटर करेंगे, जो पासवर्ड आपने नया बनाया है उसको यहाँ पर एंटर करना है, उसको आपको यहाँ पर एंटर करना है। आप उसको यहाँ से देख भी सकते हो ये वही है या नहीं, यस वही है, G1। तो ये वापस हम लॉगिन पर चले गए। अब इसके बाद में आपकी एडिशनल डिटेल में आपकी कैटेगरी को सिलेक्ट करना, suppose you are from UR category, और वेरीफाई आपको करना है। देखिए आप लोगों को मैं बताना चाहूंगा कि अगर आप किसी कैटेगरी से भी बिलोंग कर रहे हो यहाँ पर, तो अभी आपको यहाँ पर किसी सर्टिफिकेट की भी जरूरत नहीं है, अभी फिलहाल जरूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पर नेशनलिटी में यहाँ पर आपके पास ऑप्शन है, अगर आप इंडियन के अलावा कुछ और है तो यहाँ पर फिर आपको उस दूसरी कंट्री से हो तो किसी का रेफरेंस आपको देना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप नेशनलिटी में आप इंडियन ही सिलेक्ट करें, सिटीजन ऑफ इंडियन अगर आप इंडिया के हो तो। विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क्स, तो जो आपको मार्क्स अगर कहीं पर है, तिल है, कट लगा हुआ है तो वो आप मोल ऑन हैंड, हैंड पर अगर आपके मोल है तो वो हो गया आपका, ठीक है। पर्सन विथ बेंचमार्क डिसेबिलिटी अगर PWBD category के अगर हो तो आप उसको एंटर करें यहाँ पर। टाइप्स ऑफ डिसेबिलिटी यहाँ पर आपको मेंशन करना होगा, ठीक है। चलिए इसके बाद में आपका परमानेंट एड्रेस यहाँ पर एंटर करना होगा। स्टेट आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा, मध्य प्रदेश डिस्ट्रिक्ट आपको अपना सिलेक्ट करना होगा। ऐसा नहीं कि आप कल से अपना फॉर्म फिल करने लगो तो मध्य प्रदेश और भोपाल, यहाँ पर अपना खुद का स्टेट और खुद का डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर आपको मेंशन करना होगा। अगर परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस अगर सेम है तो आप उसको यहाँ पर क्लिक करके वेरीफाई कर सकते हो। Then उसके बाद में सेव एंड नेक्स्ट, तो ये एडिशनल डिटेल जो है ये भी आपकी कंप्लीट हो चुकी है। लास्ट स्टेप जो है ये आपको, ये एक डिक्लेरेशन है। डिक्लेरेशन का मतलब जो भी आपने यहाँ पर इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करी है वो 100% सत्य है, ये मान के चलें। तो अगर आपको लगता है कि हाँ 100% सत्य है तो आप उसको डिक्लेयर करें और सबमिट करें। जैसे आप सबमिट करेंगे तो ये आपकी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट हो चुकी है, जिसे हम बोलते हैं OTR, one time registration. तो ये वन टाइम रजिस्ट्रेशन आपका कंप्लीट हो चुका है। यहां पर आपका ये रजिस्ट्रेशन नंबर काम का है और आपने जो पासवर्ड क्रिएट किया था वो काम का है। अब उसी पासवर्ड और रजिस्ट्रेशन नंबर से आप लॉगिन कर सकते हो। देखिए यहाँ पर ये जो विंडो अभी खुली हुई है जेई के फॉर्म के लिए, एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुकी है 28 मार्च से और लास्ट डेट है 18 अप्रैल। तो इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो। जैसे ही आप अप्लाई पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन है जिन्हें आप पढ़ लें। यूपीआई पेमेंट कैसे करेंगे वो आपके पास पहले से ही उसका प्लान होना चाहिए, ठीक है। जितने भी ये एप्लीकेशन फॉर्म से रिलेटेड जो भी डिटेल नोटिफिकेशन आप क्वालिफाई मतलब मिनिमम क्वालिफिकेशन है या नहीं है आपके पास, वो डिटेल नोटिफिकेशन में मेंशन है, वो आपको पहले से पता होना चाहिए। तो हम चलते हैं यहाँ पर फॉर्म को कैसे फिल करते हैं, सीधा हम यहाँ पर चलते हैं। देखिए जैसे ही आप फॉर्म फिलिंग पर जाएंगे तो यहाँ पर पर्सनल डिटेल हम OTR में ऑलरेडी इंटर कर चुके हैं, तो ये पर्सनल डिटेल हमें दोबारा से इंटर करने की जरूरत नहीं रहेगी। यहाँ पर अगर आपने गलती से अगर किसी भी डिटेल को अगर गलत फिल कर दिया तो don't worry, registration में आप एडिट पर जाकर उसको एडिट भी कर सकते हैं, घबराने की कोई बात नहीं। तो ये डिटेल आपने ऑलरेडी यहाँ पर फिल कर रखी थी, इसको आप खुद से एक वेरीफाई कर लें और उसके बाद में आप यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे।
पर्सनल डिटेल आपकी सेव हो चुकी है। अब देखिए यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो आपकी जो ब्रांच है, सपोज आपकी जो ब्रांच है सिविल इंजीनियरिंग है, स्ट्रीम को आपको अगेन वेरीफाई करना होगा। देखिए यहाँ पर हमने उसको वेरीफाई किया। हाईएस्ट एजुकेशन क्वालिफिकेशन सपोज आपका ग्रेजुएशन है, ग्रेजुएशन पर क्लिक करेंगे, या फिर डिप्लोमा है तो डिप्लोमा पे। अब यहाँ पर क्वालिफाइंग डिप्लोमा डिग्री, अगर आप पास आउट हैं तो यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे, मतलब क्वालिफाइंग डिग्री या डिप्लोमा क्या है आपका, बीटेक है या डिप्लोमा है, तो यहाँ पर या बीटेक भी हो सकता है, बीई भी हो सकता है, डिप्लोमा भी हो सकता है। तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, सपोज बीटेक है हमारा। ओके, सब्जेक्ट स्ट्रीम आपका अगर सिविल इंजीनियरिंग है तो यहाँ पर भी option by default civil engineering ही आएगा आपके पास। इसके अलावा स्टेटस आपको बताना है, स्टेटस का मतलब आप पास हो या अपेयरिंग हो। तो देखिए यहां पर ऑप्शन आ रहा है, अगर आप अपेयरिंग हो तो भी फॉर्म को फिल कर सकते हो, बट मैंने आप लोगों को बताया है, हमारी टीम के द्वारा बताया गया है कि कट ऑफ डेट से पहले आपके पास मिनिमम क्वालिफिकेशन होना चाहिए, तो फॉर्म को आप फिल कर सकते हो। बट देखिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान ये चीज आपको ध्यान रखना होगा कि अगर आपके पास मिनिमम क्वालिफिकेशन जो डेट है, लास्ट डेट 18 अप्रैल, उससे पहले अगर नहीं है तो फिर प्रॉब्लम थोड़ी हो सकती है। तो यहां पर सपोज आप पास आउट है तो आप पास पर क्लिक करेंगे और पासिंग ईयर आप यहां पर मेंशन करेंगे, पासिंग ईयर। अब ध्यान रखें पासिंग ईयर हम यहां पर 2020 कर देते हैं। ओके, स्टेट आपको बोर्ड यहां पर सिलेक्ट करना है, बोर्ड आपका कहां से हुआ है, जिस स्टेट से हुआ, स्टेट आपको यहां पर सिलेक्ट करना है, suppose it will be Madhya Pradesh. और यूनिवर्सिटी का नाम, जिस भी यूनिवर्सिटी से आपका बीटेक हुआ है वो यूनिवर्सिटी यहाँ पर सपोज देवी अहिल्या विश्वविद्यालय से यहाँ पर बीटेक हुआ है आपका। रोल नंबर आपको इंटर करना है, बीटेक का जो भी आपका रोल नंबर है वो आप यहाँ पर इंटर करें। ये बीटेक का रोल नंबर हमने इंटर किया। परसेंटेज जो बीटेक में आपका फाइनल ईयर का जो परसेंटेज है वो आपको यहाँ पर इंटर करना है। देखिए ये मैंडेटरी नहीं है परसेंटेज, बट परसेंटेज आपको यहाँ पर इंटर करना होगा। तो ये 99% देखिए सीजीपीए अगर है तो सीजीपीए आप इंटर करेंगे, अगर परसेंटेज दोनों में से कुछ भी है तो आप परसेंटेज यहाँ पर सीजीपीए सपोज 9.9 है तो आप 9.9 आप यहाँ पर इंटर करें। ओके, इसको आप सेव करें, फिर आप मूव करेंगे नेक्स्ट पर। नेक्स्ट पर मूव करेंगे, एडिशनल इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर फिल करना होगा। एडिशनल इंफॉर्मेशन में देखिए whether do you are an ex serviceman, अगर नहीं हो। अब देखिए यहां पर आपको मैं बताना चाहूंगा एक बात, यहां पर ध्यान रखें, वेदर सीकिंग एज रिलैक्सेशन। देखिए अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हो और अगर आप जो एज क्राइटेरिया यहां पर दिया हुआ है उसके अंदर नहीं हो तो आप कैटेगरी की वजह से आपको कुछ रिलैक्सेशन मिलता है, तो रिलैक्सेशन मिलता है तो अगर आप वो लेना चाहते हो तो यहाँ पर यस पर क्लिक करेंगे, और अगर आप ऑलरेडी ही उस एज के अंदर है तो आपको यहाँ पर नो पर ही टिक करके रखना है। पहले से यहाँ पर आप ऐसा ना सोचे कि मैंने ओबीसी कैटेगरी से मैंने फॉर्म फिल कर दिया है तो अभी वो बाय डिफॉल्ट जो एज को काउंट कर रहा है, जो उन्होंने एज दे रखा है 30 ईयर 32 ईयर कुछ डिपार्टमेंट में, उसी एज के को काउंट करते हुए चल रहा है। आप ऐसा ना सोचे कि मैं 32 ईयर का हूं और एज रिलैक्सेशन मुझे मिल रहा है 5 ईयर का तो उसी को ये काउंट करते हुए अभी चल रहा है, नहीं। अगर वो एडिशनल अगर आपको एज का रिलैक्सेशन लेना है तो यहाँ पर यस क्लिक करेंगे तभी आपका फॉर्म फिल होगा, और किस कैटेगरी से आप रिलैक्सेशन लेना चाहते हो वो भी आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। तो अभी हम यहाँ पर नो पर क्लिक करते हैं और इसके बाद में इसको आप सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। देखिए ये आपकी एडिशनल इंफॉर्मेशन पार्ट 1 जो था वो आपका कंप्लीट हो चुका है। सेंटर आप प्रेफरेंस यहाँ पर डाल दें, जो भी सेंटर आप चाहते हैं जिस भी स्टेट में उसके अकॉर्डिंग। ध्यान रखिए जिस स्टेट का आपने पहला सेंटर लिया है उसी स्टेट के आपको दूसरे सेंटर के ऑप्शन आएंगे, ये भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। ठीक है, हाँ ऐसा कंपलसरी नहीं है। यहाँ पर आगरा यूपी में आ रहा, दरभंगा और गया बिहार में आ रहा है, तो आप चाहें किसी भी जगह का सेंटर सिलेक्ट कर सकते हो। ठीक है, ये तीन सेंटर प्रेफरेंस आपको देनी होगी। डिसेबिलिटी अगर है तो उसके लिए आपको यहाँ पर पहले हम OTR में उसको बता चुके थे, तो इसके लिए भी आपको कुछ नहीं करना है। ठीक है, यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट पर आप क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर देखिए क्या होता है कि हमको जो भी फॉर्म हम फिल करते हैं उसमें फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना होता है। तो फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के लिए यहाँ पर देखिए उन्होंने ऑप्शन दे रखा है। अगर आप अपने पीसी से, लैपटॉप से अगर ये फॉर्म को फिल कर रहे हैं, अगर उसमें कैमरा है तो आप कैप्चर फोटो पर आप क्लिक करेंगे तो कैमरा ओपन हो जाएगा। आप जिस पोजीशन में हो आपका लाइव फोटोग्राफ यहां से क्या होगा, स्कैन कर लिया जाएगा। या फिर यहां पर दूसरा ऑप्शन है स्कैन QR code. अगर आप इस QR code को स्कैन करेंगे तो प्ले स्टोर से एप्लीकेशन पर आप चले जाएंगे, एप्लीकेशन जो है एसएससी की, तो उसके द्वारा भी अपने फोटो को यहां पर आप अपलोड कर सकते हो। तो दो ऑप्शन है। आप अगर लैपटॉप से फिल कर रहे हो तो लैपटॉप में तो ये ऑप्शन रहता है कैप्चर फोटो, तो यहाँ पर आपका डायरेक्टली एक बार हम देख लेते हैं कि कैप्चर फोटो में क्या आ रहा है। यहाँ पर देख लीजिए, ये कैप्चर फोटो में अगर यहाँ पर कैमरा लगा होता तो वो कैमरे को फेच करता और यहाँ पर उसको कैप्चर कर लेता। आप सामने जैसे बैठे हैं उसी पोजीशन में वो आपको कैप्चर कर लेता और यहाँ पर वो अपलोड हो जाता। इसके बाद में अगर हम बात करें यहाँ पर सिग्नेचर आपको अलग से अपलोड करना होगा। सिग्नेचर में आप ध्यान रखें साइज जो है उस सिग्नेचर की 10 से 20 KB के बीच में होना चाहिए, JPEG या JPG format में होना कंपलसरी। ओके, सिग्नेचर ब्लर नहीं होना चाहिए, ये भी आप ध्यान रखें। हॉरिजॉन्टल अलाइन होना चाहिए, हॉरिजॉन्टल होना चाहिए सिग्नेचर, ये ध्यान रखें। ओके, तो अभी हम यहाँ पर फिलहाल जब तक हम यहाँ पर कैप्चर फोटो नहीं करेंगे, जैसे आप कैप्चर फोटो करेंगे तो यहाँ पर आपका फोटो आ जाएगा। तो देखते हैं हम आगे सेव एंड नेक्स्ट करके हो सकता है, पर ये मैंडेटरी है तो तब तक हम यहाँ पर इसको नहीं कर सकते हैं। कैप्चर फोटो पर अगर हम जा रहे हैं यहाँ पर तो क्या होगा देख लेते हैं। भाई यहाँ पर कैमरे को फेच नहीं कर रहा है, कैप्चर कर लीजिए। इमेज do not deem, अगर इमेज अगर आपका यहाँ पर अगर कैमरा लगा होता तो वो आपकी इमेज को ले लेता, अगर आप सामने बैठे होते हैं तो यहाँ पर वो इमेज आ जाती है, आप उसको क्रॉप भी कर सकते हो और वही इमेज आपका फाइनल पिक्चर बन जाती है। और इसी तरह से मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि यहाँ पर सिग्नेचर आप यहाँ पर डायरेक्टली जो भी आपके सिस्टम में कहीं पर भी सेव है तो वहाँ से डायरेक्टली आप सिग्नेचर को अपलोड कर सकते हो। सेव एंड नेक्स्ट पर आप क्लिक करेंगे तो देख लीजिए यहाँ पर ये वाला आपका अपलोड डॉक्यूमेंट वाला जो स्टेप है ये कंप्लीट हो जाएगा। इसके अलावा कोई डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर अपलोड नहीं करना है। इसके बाद में आप प्रीव्यू फॉर्म पर जाएंगे तो जो भी आपने डिटेल यहाँ पर फिल करी है वो सारी डिटेल आप देख पाएंगे। एक बार अगर आपको लगता है कुछ मिस्टेक हो गई है तो आप उसको दोबारा से चेंज कर सकते हो। उसके बाद में यहाँ पर आप डायरेक्टली सबमिट कर सकते हो फॉर्म को। सबमिट आप करोगे तो वहां पर पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा। Payment 100 rupees payment UR category के लिए लगता है, तो यहां से आप डायरेक्टली पेमेंट करके फॉर्म को फाइनली सबमिट कर सकते हो। तो I hope कि आप लोगों को फॉर्म फिलिंग से रिलेटेड सारी आपकी क्वेरी जो है वो क्लियर हो गई होगी। जनरली यहाँ पर ये फोटो और सिग्नेचर में स्टूडेंट को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, तो अभी वो जो अलग से हमें फोटो की साइज को बनाना होता है, नाम लिखें या नहीं लिखें, डेट लिखें या नहीं लिखें, वो कई स्टूडेंट के डाउट्स रहते हैं, तो वो यहाँ पर ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप डायरेक्टली अपने सिस्टम से फोटो को यहाँ पर अपलोड कर सकते हो। अब ध्यान रखें, फोटो को अपलोड करते समय यहाँ पर इंस्ट्रक्शन कुछ लिखे हुए उनको आप ध्यान रखें। बैकग्राउंड प्लेन होना चाहिए, लाइट अच्छी खासी होना चाहिए, ठीक है। कैमरे का लेवल जो है वो कैप्चरिंग फोटो मोड में होना चाहिए। और इसके अलावा यहाँ पर देखिए मास्क, ग्लासेस और ये सारी चीजें, ये कुछ भी केप वगैरह आपको नहीं लगाना है, ये बेसिक जानकारी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो thank you very much for watching this video. तो मिलते हैं हम नेक्स्ट सेशन के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय।